अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Eid Special में दही भल्ले बनाने की रेसिपी। एकदम Soft Spongy दही भल्ले किस तरह से बनाए जाते हैं, इसके लिए वीडियो को आपको बिना स्किप किए पूरा वॉच करना होगा, तभी आपको अच्छे से समझ आएगा। ये दही भल्ले अंदर से एकदम जालीदार बनते हैं और सबसे मज़े की बात तो यह है कि आप इनको बना करके पंद्रह दिन के लिए फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं। साथ ही में मैं दो स्पेशल चटनी की रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो चलिए फिर इन ज़बरदस्त टेस्टी स्पॉन्जी दही भल्लों को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए है दही भल्ले बनाने के लिए दाल। यहाँ पर मैंने दो तरह की दालों का इस्तेमाल किया था। आधा कप ली है धुली हुई मूंग की दाल और आधा कप ली है धुली हुई उड़द की दाल। मैं ये दही भल्ले इन दोनों दाल को मिलाकर बना रही हूँ। दालों को मैंने अच्छी तरह से तीन से चार बार पानी से वॉश कर लिया था, फिर पाँच से छः घंटे के लिए भिगो दिया था। आप चाहें तो ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं। अब सबसे ज़रूरी बात, जैसे कि मैंने दही भल्ले बनाने के लिए दो दालों का इस्तेमाल किया है, आप सिर्फ उड़द की दाल से भी बना सकते हैं। लेकिन क्या होगा कि उड़द की दाल के जो दही भल्ले होते हैं वो थोड़े से हैवी हो जाते हैं। अगर आप इसमें थोड़ी सी मूंग की दाल शामिल कर देंगे तो उससे जो है डाइजेशन में ये हल्के हो जाते हैं। अब दोनों दालों को हम मिक्सर जार में डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा दाल को बारीक आपको नहीं पीसना, हल्की सी जो ये दाल है ना वो दरदरी रहनी चाहिए। इससे जो दही बड़ों का टेक्सचर है वो बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। दाल को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम दाल को फेंट लेंगे। हाथ को एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए दाल को फेंटेंगे। आप चाहें तो हैंड विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आठ से दस मिनट के लिए दाल को खूब अच्छी तरह से फेंटेंगे। जब इतने टाइम के लिए दाल को फेंटेंगे तो हाथ दुखना लाजमी है, इसलिए हाथ को बीच-बीच में रोकते हुए दाल को खूब अच्छी तरह से फेंट लें। अगर आपका बैटर गाढ़ा हो गया है तो इस टाइम पे थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लें। बैटर अगर आपका गाढ़ा हुआ तो आपके जो दही भल्ले हैं ना फिर हार्ड बनेंगे, इसलिए इसका परफेक्ट कंसिस्टेंसी का होना ज़रूरी है। और ये देखें जैसे जैसे दाल को हमने फेंटा है ना, इसका जो कलर है ये काफ़ी चेंज हो गया है और दाल जो है हमारी काफ़ी फ्लफ़ी सी हो गई है। अब हम एक टेस्ट करेंगे जिससे पता चलेगा कि दाल हमारी अच्छी तरह से फिटी है या नहीं। तो एक कटोरी में पानी लेंगे, इसमें थोड़ा सा बैटर डालेंगे और ये देखिए बैटर जो है ये पानी पे फ्लोट कर रहा है। इसका मतलब है कि दाल जो है हमारी अच्छी तरह से फिट गई है। अगर आपका बैटर पानी की सतह में बैठ जाता है, इसका मतलब है कि आपको बैटर थोड़ा सा और फेंटना होगा। अब इसमें हम शामिल करेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको बारीक चॉप कर लिया है। दो से तीन लेंगे Hari mirch, Hari mirch को भी बारीक चॉप कर लिया था। Hari mirch जो है आपको बैटर को फेंटने के बाद ही शामिल करनी है, नहीं तो फिर हाथों में मिर्च लग सकती है। और इस टाइम पे मैंने इसमें एक टीस्पून नमक भी डाला था।
जिसकी क्लिप जो है शूट होने से रह गई थी। अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मिलाने के बाद बैटर को हम पाँच मिनट का रेस्ट देंगे। टाइम अगर आपके पास है तो रख दें, नहीं तो इसको फ़ौरन से भी फ्राई कर सकते हैं। तो मैं इसको पाँच मिनट का रेस्ट दूँगी। अब भल्लों को फ्राई करने के लिए हाथों को पानी में हम गीला करेंगे, उसके बाद बैटर को लेंगे और ऑयल में डालते जाएँगे। जब जब आपको भल्ले डालने हैं ऑयल में तो हाथों को पहले गीला करना होगा, इससे जो बैटर है ना वो हाथों पे चिपकेगा नहीं। और ऑयल को हमने प्रॉपर मीडियम हॉट गर्म कर लिया है। ऑयल आपका प्रॉपर गर्म होना चाहिए। अगर ऑयल ठंडा हुआ तो भल्ले काफ़ी ऑयल अब्जॉर्ब कर लेंगे और अगर ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म हुआ तो ऊपर से तो ये सिक जाएँगे, लेकिन अंदर से जो दाल है ना फिर वो कच्ची रहेगी। इसलिए मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई करना ज़रूरी है। और ये देखें इन पे ये गोल्डन सा कलर आ गया है, तो अभी मैं इनको निकाल लूँगी। और इसी तरह से हम बाकी बैटर से भी भल्ले तैयार कर लेंगे। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब जब आप बैटर डालें ऑयल में तो हाथों को गीला करना ज़रूरी है, नहीं तो फिर ये जो बैटर है ना हाथों पे चिपकता है। और ये देखिए सारे ही भल्ले हमने फ्राई कर लिए हैं। अब अगर इनको फ्रीज़ करना चाहते हैं तो जब ये अच्छी तरह से ठंडे हो जाएं तो इस टाइम पर किसी भी ज़िपलॉक बैग या फिर एयर टाइट डब्बे में करके रख दें और 15 से 20 दिन के लिए ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। जहाँ पर हम लोग बर्फ़ जमाते हैं ना, इनको वहाँ पर रख दें। जब भी आपको कुछ बनाना है जैसे कि कांजी वड़ा या फिर दाल वड़ा, तो इनको निकाल कर तेज़ गर्म पानी में 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। और फिर आप देखेंगे कि जब कुछ भी आप बना रहे हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि आपने ये फ्रेश दाल से बनाए हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते। इस तरह के ज़िपलॉक में भी आप इनको रख सकते हैं। तो अभी एक बाउल में हम लूकवार्म पानी लेंगे, हल्का गर्म सा पानी लेना है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। हींग डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है और इससे टेस्ट भी इन्हेंस होता है। साथ ही इसमें एक टीस्पून डालेंगे नमक। अच्छी तरह से पानी में इनको मिक्स कर देंगे। अब इस पानी में हम भल्लों को भिगो कर छोड़ देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। इससे ये अच्छी तरह से फूल जाएंगे। इसके ऊपर हम एक स्टील की प्लेट रख देंगे। इससे क्या होगा कि जो भल्ले हैं ना हमारे पानी में अच्छी तरह से डूबे रहेंगे। इसके ऊपर मैं एक डब्बा रख रही हूँ, आप कोई भी हैवी ऑब्जेक्ट रख दें, किसी कटोरी या फिर ग्लास में पानी भर के रखेंगे तो पानी में भल्ले अच्छी तरह से डूबे रहेंगे। तो अब हम इमली की खट्टी मीठी चटनी तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने इमली को एक घंटा पहले गर्म पानी में भिगो दिया था। अब हम हाथ से इमली को मसलते हुए इसका सारा पल्प निकाल लेंगे। उसके बाद हम इस पल्प को छान लेंगे। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए सारा पल्प छान लेंगे। इसमें मैंने लगभग तीन कप पानी का इस्तेमाल किया था। अब इस पल्प को हम सॉस पैन में डालेंगे।
पल्प जो ये नीचे बचा है ना, इसे हम नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें रेत के छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं। अब इसमें डालेंगे हम एक कप गुड़। मैं इस चटनी को बनाने के लिए गुड़ और शक्कर दोनों का इस्तेमाल कर रही हूँ। आधा कप डालेंगे इसमें शक्कर। आप चाहें तो सिर्फ गुड़ से भी ये चटनी बना सकते हैं या सिर्फ शक्कर से भी ये चटनी बनाई जा सकती है। अब इसको हम इतना पका लेंगे कि हमने जो इसमें गुड़ और शक्कर डाले हैं ना, वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। गैस का फ्लेम मीडियम पे करके हम इसको पका लेंगे। और ये देखें गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम शामिल करेंगे पाउडर मसाले। मसालों में इसमें एक टीस्पून जाएगा South का powder यानी सूखे अदरक का पाउडर, आधा टीस्पून जाएगा भुना पिसा ज़ीरा, आधा टीस्पून डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। इससे चटनी का कलर बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो रेगुलर लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। आधा टीस्पून डाला है इसमें चाट मसाला, आधा टीस्पून ही डाला है Garam masala और एक टीस्पून डाला है इसमें काला नमक, आधा टीस्पून डाला है रेगुलर नमक। इन मसालों को डालने के बाद लो फ्लेम पे इसको हम पकाएंगे। और ये देखें चटनी को हमारी पकते हुए पंद्रह से सोलह मिनट हो गए हैं और ये काफ़ी हद तक गाढ़ी हो गई है। अब इसमें हम शामिल करेंगे दो टीस्पून खरबूजे के बीज। ये टोटल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें नहीं तो इसे स्किप कर दें। गैस को ऑफ़ कर देंगे और चटनी को ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि चटनी जब ठंडी हो जाएगी तो ये और थिक हो जाएगी। अब तैयार करेंगे हम धनिया पुदीने की हरी चटनी। तो इस चटनी को बनाने के लिए हम ग्राइंडर जार में लेंगे एक मुट्ठी हरा धनिया। इसको मैंने डंडियों के साथ में लिया है क्योंकि डंडियों में जायका होता है। और वन फोर्थ कप लेंगे पुदीने के पत्ते। साथ ही इसमें दो हरी मिर्च शामिल करेंगे, पाँच से छः लहसुन के क्लोव्स लेंगे, आधा टीस्पून लेंगे भुना पिसा ज़ीरा, आधा टीस्पून लेंगे नमक या फिर अपने जायके के मुताबिक लेंगे, आधा इसमें नींबू निचोड़ देंगे। अब ये दो टेबल स्पून ली है मूंगफली, ये रोस्टेड मूंगफली है। इसको डालने से एक तो चटनी में थिकनेस आती है, चटनी की क्वांटिटी बढ़ जाती है और इससे जायका भी बहुत अच्छा आता है। थोड़ा पानी डालकर इसको पीस लेंगे। अब इधर मैंने एक कप ली है दही। दही में हम शामिल करेंगे दो टेबल स्पून शक्कर, साथ ही इसमें आधा टीस्पून डाला है नमक और दही को अच्छी तरह से विस्कर से फेंट लेंगे। तो अगर आपकी जो दही है वो ज़्यादा खट्टी है तो उस हिसाब से इसमें शक्कर कम या ज़्यादा आप अपने जायके के मुताबिक कर सकते हैं। अब भल्लों के ऊपर स्प्रिंकल करने के लिए हम चटपटा सा मसाला तैयार कर लेंगे। एक टीस्पून लेंगे भुना पिसा ज़ीरा, एक टीस्पून लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून लिया है चाट मसाला और एक टीस्पून लेंगे काला नमक। आप चाहें तो रेगुलर नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हमारा बहुत ही ज़बरदस्त सा मसाला तैयार है। आप इस मसाले को किसी भी तरह की चाट के ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं और दो से तीन महीने के लिए इसको किसी भी कंटेनर में रख दें और जब भी आपको ज़रूरत हो इस मसाले को निकालें और किसी भी तरह की चाट के ऊपर स्प्रिंकल करके आप यूज़ कर सकते हैं। इधर हमारे दही भल्लों को पानी में भीगे हुए आधा घंटा हो गया है। हाथों से इसका जो पानी है ना, हल्के से दबाते हुए निकाल देंगे और फिर इसके ऊपर डालेंगे दही।
दही आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लें, वैसे तो चाट में दही ज़्यादा ही अच्छी लगती है। फिर इसके ऊपर इमली की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे, हरी चटनी डालेंगे। ये जो चटनी है ना हरी, आप इसको दो से तीन दिन भी रखेंगे ना तो इसका कलर बिल्कुल ग्रीन बना रहेगा। और जो हमने मसाला तैयार किया था ना वो दही भल्लों के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। और इस तरह से बहुत ही जायकेदार नरम मुलायम दही भल्लों की वीडियो हमारी मुकम्मल होती है। तो इनको आप इस ईद पर ट्राई कीजिएगा। इंशाअल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है ये रेसिपी आपके यहाँ सभी को बेहद पसंद आएगी। आप इसको ट्राई करते हैं तो मुझको अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।